हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपको पता है कि काफ़ी सालों से इंडियन मार्केट में yamaha की जो R3 है भाई उसका इंतज़ार किया जा रहा है, बट राइट now अभी तक इस बाइक को इंडियन मार्केट में रिलॉन्च नहीं किया गया है। और ऑब्वियसली बात है R3 एक ऐसी बाइक है जिसे इंडियन मार्केट में लॉन्च करना चाहिए। दोस्तों ये बाइक जब डिसकंटिन्यू हुई थी ना, तब भाई ये BS3 norms जब आते थे, BS3 norms के बाद जैसे ही BS6 norms आया, इस बाइक को डिसकंटिन्यू कर दिया गया yamaha की तरफ से। ये बाइक इंडियन मार्केट में रिलॉन्च नहीं हुई। लेकिन दोस्तों अब आने वाला है सीधा BS7, BS4 भी आ गया, अब BS6 भी खत्म हो गया, अब BS7 आने वाला है जिसमें आपको OBD2 sensor नया वाला मिल रहा है। कहीं ना कहीं वो BS7 का ही काम करेगा। अब क्वेश्चन मार्क निकल के आता कि भाई R3 आ रही है या नहीं आ रही। तो आज की इस वीडियो में अपकमिंग R3 के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए दोस्तों ये छोटी सी वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें। चलिए अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि yamaha की जो R3 है वो इंडियन मार्केट की एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर बाइक है। और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इस बाइक की जो खास बात है ना वो है दोस्तों इस बाइक का डुअल सिलेंडर इंजन। ऑब्वियसली बात है दोस्तों इस बाइक में आपको जो डुअल सिलेंडर इंजन मिलता है ना वो इस बाइक का बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो आपको बताना चाहूँगा आपको R3 के बारे में। सबसे पहले दोस्तों इसका ना आप Launch Date जान लीजिए कि कब तक ये बाइक इंडियन मार्केट में आ सकती है। देखिए Launch Date फिलहाल देखा जाए तो yamaha की तरफ से कोई ऑफिशियल न्यूज़ तो नहीं है, बट कहा जा रहा है दोस्तों आने वाले 2023 यानी कि इसी साल के एंड में, या एंड में मतलब अराउंड अगस्त मंथ तक आपको ये bike I think Indian market में देखने को मिल सकती है, जिसके जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा है। बात कर लें इस बाइक के लुक प्लस डिज़ाइन के बारे में। दोस्तों लुकिंग वाइज जो है R3 बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। फ्रंट में आपको डुअल सेटअप में फुली जो LED setup है वो आपको इस बाइक पे देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसकी जो LED setup वाली लाइट है लुकिंग वाइज भी बहुत अच्छी लगती है और परफॉर्मेंस भी आपको बहुत अच्छी निकाल कर दे देगी। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट मतलब सस्पेंशन के बारे में फ्रंट में, तो सस्पेंशन में आपको बाइक में जो देखने को मिलेंगे वो बहुत ही बेहतरीन सस्पेंशन है। इसमें आपको फ्रंट में दोस्तों 37 mm वाले USD fork suspension ही देखने को मिलेंगे। हालांकि मुझे लगता है कि थोड़े बड़े भी हो सकते हैं, बट ज़्यादा चांसेस है कि सेम सस्पेंशन मिलेंगे जो कि R15 और अपनी yamaha की MT-15 में यूज़ किए जाते हैं। एंड अगर दोस्तों बात कर लें इस बाइक की ब्रेकिंग प्लेट के बारे में, तो ब्रेकिंग में आपको बाइक में डुअल चैनल एंटीलॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा।
A grade refurbished phone.
And dual channel antilock braking system के साथ में जो प्लेट साइज़ है ना वो आपको बाइक में अराउंड देखने को मिल सकती है लगभग 298 mm की। साथ में टायर साइज फ्रंट में आपको 110/70 की जो टायर साइज है वो आपको फ्रंट में मिल सकती है। बात कर लेते हैं इस बाइक के सबसे बड़े एडवांटेज के बारे में, और वह है इस बाइक का इंजन।
इंजन में आपको बताना चाहूँगा इस बाइक में दोस्तों 321 सीसी का liquid cool 4 stroke DOHC twin cylinder engine कह लीजिए, 2 सिलेंडर जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। तो ये सबसे बड़ी खास बात है कि ये डुअल सिलेंडर बाइक है और अभी फिलहाल इस सेगमेंट में सिर्फ और सिर्फ निंजा 300 आती है और कोई बाइक नहीं आती और उसको कोई बीट भी नहीं कर सकता उस सेगमेंट में। निंजा 300 को अगर R3 आती तो फिर कांटे की टक्कर होने वाली है। yamaha की जो R3 है दोस्तों अराउंड 42 के आसपास की पावर जनरेट करती है एंड 28.8 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। पावर आपको लगता होगा कि कम है, भाई डुअल सिलेंडर है इसमें, तो डुअल सिलेंडर होने के कारण क्या होता है कि टॉप एंड में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाती है, पर प्लस इंजन भी स्मूथ रहता है। कूलिंग सिस्टम में बाइक में आपको लिक्विड कूल इंजन मिलने वाला है। फ्यूल सिस्टम में बाइक में FI आएगा जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। बाइक में स्लीपर क्लच भी होने वाला है, प्लस बाइक में आपको जो किक शिफ्टर है वो भी देखने को मिलेगा। साथ में आपको पता है कि BS7 norms के साथ में यानी कि BS6 plus OBD2 sensor के साथ में ये बाइक इंडियन मार्केट में आएगी। दोस्तों R3 जो है वो माइलेज में अराउंड 25 से 30 के बीच का माइलेज निकाल कर देती है। 0 to 100 में इस बाइक को अराउंड 6 सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड इस बाइक की 190 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप एंड है दोस्तों ये बाइक चले जाती है, तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक है, रियर की तरफ आते हैं। टेल लाइट में आपको बाइक में LED जो टेल लाइट है वो उस बाइक में आपको देखने को मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। साथ में रियर में आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इस बाइक में आप लोगों को अराउंड मेरे हिसाब से जो टायर साइज़ मिलते हैं वो 150/60 के टायर मिलेंगे। एंड आपको बताना चाहूँगा दोस्तों रियर में 230 mm की डिस्प्लेट मिलेगी। साथ में रियर में मोनोशॉक जो सस्पेंशन है वो आपको बाइक में मिल जाएगा। बात कर लेते हैं इस बाइक के प्लेट साइज के बारे, सॉरी यार स्पीडोमीटर के बारे में। स्पीडोमीटर में बाइक में आपको फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। स्पीडोमीटर जो है इस बाइक का काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, काफ़ी अच्छा मीटर यहाँ पे यूज़ किया जाएगा। एंड अगर दोस्तों बात कर लें इस बाइक के स्पीडोमीटर के फीचर के बारे में तो काफ़ी फीचर लाएंगे, like speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance to end indicator, सारे जो है आपको वो देखने को मिल जाएंगे। एंड ऑब्वियसली बात है दोस्तों कि भाई ये एक yamaha की बाइक है तो आपको चीज़ें इस बाइक में बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के प्राइस के बारे में कि क्या प्राइस जाएगी। देखिए प्राइस तो बाइक का काफ़ी ज़्यादा जाने वाला है। ये 3,60,000 रुपये के आसपास की जो है एक्स रूम प्राइस जा सकती है। तो मेरे हिसाब से इस प्राइस में भी ये बाइक कोई बुरी नहीं होने वाली। इस प्राइस के हिसाब से बाइक जो आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। एंड मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि इंडियन मार्केट में ये बाइक अगर आती है तो भाई इसका जो क्रेज़ है पहले की तरह होने वाला है। बाकी कौन कौन इस बाइक का वेट कर रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं आपको छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं यार फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।